नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं दिव्या। ट्रैफिक नियमों के उल्लंघन को लेकर ट्रैफिक पुलिस लगातार एक्शन मोड में आ गई है। पटना में अगर आप बार बार ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करते हैं तो आप पर सख्त कार्रवाई की जाती है और भारी भरकम आपको चालान भी देना पड़ता है। बीते दिन की बात करें तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकारी गाड़ी जिसका number B R zero one C L zero zero seven seven है, नियमों का उल्लंघन करते हुए पकड़ी गई थी, जिसके बाद इसका चालान काटा गया। वहीं अब ट्रैफिक पुलिस ने एक और बड़ी कार्रवाई की है, वो भी बीजेपी के खिलाफ। जी हां, पटना ट्रैफिक पुलिस ने भाजपा कार्यालय के बाहर खड़ी गाड़ियों का चालान काट दिया है। दरअसल भाजपा की एक विधानमंडल दल की बैठक के दौरान पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ता अपनी गाड़ियां सड़क पर ही खड़ी कर दिए थे, जिससे जाम की स्थिति बन गई थी। जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए तेईस बीजेपी नेताओं पर जुर्माना लगा दिया है। वैसे ट्रैफिक पुलिस ने 19 सितंबर को आरजेडी कार्यालय के पास भी लगी हुई विधायक और नेताओं की गाड़ियों का भी चालान काटा था, काटा था। दरअसल पटना में मंगलवार की शाम बीजेपी कार्यालय में विधानमंडल दल की बैठक बुलाई गई थी। भाजपा के विधायक और एमएलसी इस बैठक में जुटे भी थे, साथ ही कई कार्यकर्ता भी यहां जुटे थे। सभी गाड़ियां वीरचंद पटेल पथ के मेन रोड पर लगा दी गई थी, जिससे वहां ट्रैफिक जाम लग गया था। जाम को हटाने ट्रैफिक पुलिस के जवान वहां पहुंचे। गाड़ियों के हटाने को लेकर जवानों ने अनाउंस भी किया। गाड़ियां नहीं हटी तो ट्रैफिक पुलिस क्रेन से गाड़ी हटाने लगी। इस दौरान जवान बीजेपी की मोहनिया विधायक संगीता कुमारी की गाड़ी भी हटाने लगी। तभी बीजेपी के नेता और कार्यकर्ताओं ने पुलिस को ऐसा करने से रोक दिया। हालांकि ट्रैफिक पुलिस वालों ने सभी गाड़ियों की फोटो ले ली। इसके बाद बुधवार यानी कि बीते दिन चालान काट दिया गया। वैसे पटना के ट्रैफिक एसपी अपराजित लोहान ने साफ साफ बताया है कि चाहे वो आम इंसान की गाड़ी हो या किसी वीआईपी की गाड़ी हो, अगर वो नो पार्किंग में खड़ी है तो उसका चालान जरूर काटा जाएगा। वैसे आपको बता दें कि 19 सितंबर को राजद कार्यालय के पास विधायक और नेताओं की गाड़ी लगी हुई थी, उसका भी चालान काटा गया था। वैसे बीते दिन की बात करें तो नीतीश कुमार की सरकारी गाड़ी का भी चालान काटा गया था, जिसके बाद चारों ओर एक ही बात हवा की तरह फैल गई कि जो कानून का पालन करना सिखाता है वही कानून की धज्जियां उड़ा रहा है। वैसे चालान की बात करें तो नीतीश कुमार की सरकारी गाड़ी जिसका number B R zero one C L zero zero seven है, नियमों का उल्लंघन करते हुए पकड़ी गई थी। इस गाड़ी का पॉल्यूशन सर्टिफिकेट 4 अगस्त 2024 को फेल हो चुका था। इसके बाद भी ये गाड़ी सड़क पर धड़ल्ले से चल रही थी, जिसके बाद मुख्यमंत्री बीते दिन रोहतास जिले के करगहर प्रखंड के कुशही बेतिया गांव में डीएम दिनेश कुमार राय के पिता की पुण्यतिथि में शामिल होने अपने सरकारी गाड़ी से पहुंचे थे, लेकिन यहां सीएम की गाड़ी का चालान कट गया। वैसे नीतीश कुमार अक्सर इस गाड़ी से ही सफर करते हुए नजर आते हैं। हालांकि चालान कटने के वक्त सीएम नीतीश कुमार इस गाड़ी में मौजूद नहीं थे। वैसे मुख्यमंत्री की गाड़ी का पॉल्यूशन प्रमाण पत्र समाप्त होने का मामला चर्चा का विषय बन गया था। रोहतास जिले के विपक्षी दलों के नेताओं ने इस मुद्दे पर सवाल उठा दिया था। ये जानकारी एम परिवहन ऐप के माध्यम से सोशल मीडिया तक पर भी साझा कर दी गई थी, जिसके बाद राजद नेता विमल कुमार ने कहा कि ये बिहार का दुर्भाग्य है कि मुख्यमंत्री की अपनी गाड़ी का प्रदूषण फेल है, जबकि वो आम जनता पर बेवजह जुर्माना लगवाकर अत्याचार करवा रहे हैं। वैसे ये पहली बार नहीं है जब मुख्यमंत्री नीतीश की गाड़ी नियमों का उल्लंघन करते हुए उस समय पकड़ी गई थी। इससे पहले भी 23 फरवरी 2024 को गाड़ी का सीट बेल्ट नहीं लगाने पर एक हजार रुपए का चालान तक काट दिया गया था, लेकिन अब तक इसका चालान नहीं भरा गया। ऐसे में सवाल उठता है कि जिस शख्स पर राज्य में कानून व्यवस्था और नियमों के पालन की बड़ी जिम्मेदारी है, वही अगर कई महीनों से नियमों की अनदेखी कर रहा है तो सिस्टम को कौन दुरुस्त करेगा। वहीं अब बीजेपी के नेताओं की भी गाड़ी का चालान कट गया है। वैसे थोड़ा पीछे चले तो केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान की गाड़ी का भी बिहार में ओवर स्पीडिंग के चलते चालान काटा गया था। 24 अगस्त को चिराग पासवान पटना से हाजीपुर की ओर जा रहे थे। इस दौरान टोल प्लाजा पर उनकी गाड़ी से एक छोटी सी गलती हो गई, जिस कारण उन्हें भारी भरकम चालान भरना पड़ा था। इस मामले को लेकर उस समय चिराग चर्चा का विषय बन गए थे। उसके बाद नीतीश कुमार चर्चा का विषय बने और वहीं अब बीजेपी के नेता जो है चर्चा का विषय बनते हुए नजर आ रहे हैं। वैसे कांग्रेस प्रवक्ता ज्ञान रंजन ने कहा कि जब प्रदेश का मुखिया ही नियमों को नहीं मानेगा तो बाकी आम जनता क्या करेगी। ये तो गलत स्टैंडर्ड सेट कर रहे हैं। मुख्यमंत्री को तुरंत उस समय का चालान का पेमेंट कर देना चाहिए। अब आपको बताते हैं कि नीतीश कुमार की गाड़ी और किस तरीके से चालान काटा जाता है। दरअसल बिहार के सभी टोल प्लाजा पर अब ई डिडक्शन सिस्टम के माध्यम से ऑटोमेटिक e challan कटने लगा है। ई डिडक्शन सिस्टम में टोल प्लाजा पर लगे सीसीटीवी कैमरे से ऐसी व्यवस्था की गई है कि गाड़ी के पेपर अपडेट नहीं रहने पर ऑटोमेटिक चालान कट दिया जाता है और इसका मैसेज आपके फोन नंबर पर आ जाता है। वैसे टोल से गुजरने वाली गाड़ियों का e data e deduction portal NIC पर अपलोड किया जाता है। ये ऑटोमेटिक काम करता है। टोल से गुजरने वाली गाड़ियां और फास्टैग का रोजाना रिकॉर्ड रखा जाता है, जो ई डिडक्शन पोर्टल से लिंक किया गया है। टोल से जितनी भी गाड़ियां गुजरती है वो क्लाउड स्टोरेज में होता जाता रहता है। इसके बाद इस डेटा को एनआईसी के वाहन पोर्टल पर अपडेट किया जाता है और इसके बाद इसको मिलान किया जाता है, फिर चालान जनरेट किया जाता है। वैसे ये भी जानकारी आपको दे दे कि ट्रैफिक पुलिस ने नए निर्देश तक जारी कर दिए हैं ट्रैफिक नियमों को लेकर। ट्रैफिक पुलिस के नए निर्देश के मुताबिक अगर आपका चालान 5 बार या उससे अधिक कटता है तो आपकी ड्राइवरी लाइसेंस को सस्पेंड कर दिया जाएगा। अगर चालान 20 बार या उससे अधिक कटता है तो आपकी ड्राइवरी लाइसेंस को रद्द कर दिया जाएगा। ट्रैफिक एसपी अपराजित लोहान ने बताया था कि हम लोगों ने छह महीने के चालान की समीक्षा की। इस दौरान पाया कि पाँच वाहन चालक ऐसे ही नियमों का उल्लंघन कर रहे हैं और पांच बार अगर आपका चालान कटता है तो ऐसे चालकों का ड्राइवरी लाइसेंस सस्पेंड किया जाएगा। वहीं 133 ऐसे वाहन चालक है जिसका चालान 20 बार काटा गया है, ऐसे चालकों का ड्राइवरी लाइसेंस भी रद्द कर दिया जाएगा। वैसे चालान जमा करने के लिए रोज ट्रैफिक एसपी के कार्यालय में भीड़ लगी रहती है। online challan जमा करने की सुविधा तो है, लेकिन इसके बाद भी लोगों की परेशानी बरकरार है। परिवहन विभाग ने SBI, central bank, union bank, PNB और केनरा बैंक से फाइन जमा करने की सुविधा दी है। पटना ट्रैफिक पुलिस ने बीते दिन कहा था कि जल्द ही यूपीआई से भी चालान जमा करने की सुविधा शुरू कर दी जाएगी, लेकिन लोगों को यह सुविधा अभी तक नहीं मिल पाई है, जिससे उन्हें काफी सारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। वहीं इतनी सख्त नियम के बावजूद भी नीतीश कुमार हो, चिराग पासवान हो, आरजेडी के कोई नेता हो या बीजेपी के कोई नेता हो, लगातार नियमों का उल्लंघन करते हुए पाए जाते हैं। तो फिलहाल इस पूरी खबर पर आपकी क्या कुछ प्रतिक्रिया हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो इस खबर में आज के लिए बस इतना ही। अन्य खबरों में हमारे साथ ऐसे आगे बने रहे और देखते रहे। तब तक के लिए Capital TV Bihar. धन्यवाद।